अक्सर ही मैं बच्चों की पसंद का खाना बनाती हूँ, लेकिन आज बेटे का नहीं, हसबैंड की पसंद का खाना बना है।
Hi everyone, welcome back to our channel. मेरी पूरी कुक स्पॉट फैमिली, आप सभी स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और खूब खुश रहें। हर दिन की तरह आज भी यही Abhilasha है मेरी। आज का vlog simple tasty dinner. Dinner में क्या बनाएं, आपके जैसे मेरे भी वही हाल होते हैं। सुबह ही से प्लान करना होता है कि आज रात के खाने में क्या बनाएंगे। हालांकि इन दिनों विंटर सीज़न है, सब्जियां मार्केट में ढेर सारी अवेलेबल हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है ना कि नहीं आ सकी। अब हसबैंड की लगातार ड्यूटी थी कल तो, जैसा कि मैंने बताया सेकेंड फरवरी, रात दिन भर भी ड्यूटी थी, फिर नाइट ड्यूटी भी थी, फिर सुबह आए हैं और फिर ड्यूटी थी, यानी कि कुछ कारण की वजह से सब्जी नहीं आ सकी। आलू टमाटर प्याज है घर पे, तो आज फिर मैंने क्या किया, सुबह ही Kale Chane भिगो दिए। तो मुझे Kale Chane ki sabji वाकई बहुत पसंद है, लेकिन अब सब्जियां आती रहती हैं तो फिर इनका चांस हो नहीं पाता, स्किप हो जाती है। तो आज जब ऐसा मौका था कि सब्जी नहीं है तो फिर मैंने प्लान किया कि भाई आज Kale Chane ki sabji बनाऊंगी, तो वही बनाऊंगी। और आगे क्या क्या होगा चलो शुरू करते हैं। और हाँ, व्लॉग तो शुरू होगा ही, डिनर की तैयारी तो होगी। मैं एक बात दो तीन दिनों से सोच रही हूँ बताने के लिए, तो फिर रह ही जा रहा है कुछ कुछ कारणों की वजह से। एक तो ये कि ऑनलाइन शॉपिंग आजकल मैं भी करती हूँ और आप लोग भी करते हैं, लेकिन आजकल फ्रॉड बहुत हो रहा है। आप जब भी ऑनलाइन शॉपिंग करो तो किसी भी रिप्यूटेड साइट से करो, लेकिन जो आजकल ऑनलाइन बिजनेस शुरू हो गए हैं और अदर सोशल मीडियाज़ में लोग अपने जैसे घरों में ही कुर्तियाँ साड़ी जैसे सेल कर रहे हैं ना, उसमें बहुत रिस्क है। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने मुझे मतलब जानकारी दी कि उनके साथ फ्रॉड हो गया, मतलब लेना था तो वो जो आइटम उन्होंने सेलेक्ट किया, जो उन्हें लेना था वो तो उन्हें मिला नहीं, उल्टा कुछ दूसरा प्रोडक्ट आ गया, रॉन्ग प्रोडक्ट, और पेमेंट कट गई, और ना वो एक्सचेंज हो रहा है और ना ही उसका कुछ आगे का सोल्यूशन है। ऐसे दूसरा ये कि किसी ने सेल किया और उनके अकाउंट में पैसे आने चाहिए, उल्टा क्या हुआ, उनके अकाउंट से उतना ही पैसा निकल गया। तो इसलिए जब भी आप कभी बाहर की ऐसी किसी लोगों से लें तो सीओडी हमेशा डालो, कैश ऑन डिलीवरी, ताकि आप देखो जो आपने ऑर्डर किया वो आपको मिले तो आप पे करो, अदरवाइज़ हाथ जोड़ो, फिर चाहे वो कितने भी अंगे पंगे करें, भाई नहीं लेना हमें, हमने वो चीज़ मांगी थी वो नहीं है। और दूसरा ये कि रिप्यूटेड साइट से लो, फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन, मिंत्रा, कितने सारे हैं ना, तो वहाँ पर तो रिलायबिलिटी है। लेकिन जो और शुरू हो गए हैं ना बिजनेस टाइप्स, जिनको हम जानते भी नहीं हैं, अब हम उनको कुछ क्लेम भी नहीं कर सकते। तो ऐसी जगह से तौबा करो, उससे तो बेहतर है कि आप बाज़ार से जाके चीज़ ले लो। वो जो सस्ती चीज़ें दिखती हैं, कई बार उसका सौदा बहुत महँगा पड़ जाता है। मैं दो तीन दिनों सोच रही थी कि बताऊंगी, तो मैंने सोचा आज बोल ही देती हूँ। चलो शुरू करती हूँ मैं काम।
आज शुभम के स्कूल में केवी से बच्चों को स्कूल ट्रिप के लिए ले गए थे। ज़्यादा दूर नहीं, जलगांव लेके गए हैं। और सुबह वही रेगुलर टाइम पे स्कूल गया था, वहीं से गए हैं बच्चे और शाम को साढ़े पाँच बजे करीब वापस आया है। आया तो बस दूध लिया उसने और दिन भर से वहाँ खूब खेले कूदे होंगे, थक गए हैं तो थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए लेट गया है वो। अभी मैंने ही बोला दूध पी के तुम थोड़ी देर आराम कर लो, पूरा थका थका सा लग रहा था। और नहाएगा शाम को तो नुकसान कर जाए ना, मौसम कैसा बदला हुआ सा है। सुबह तो नहा के गया ही था तो मैंने उससे कहा तुम नहाओ मत, बस रेस्ट करो, वरना नहा के भी कई बार ऐसे फ्रेश लगता है ना। और अभी मैंने एक कप चावल भी धो के साइड में रख लिए हैं। यहाँ पर कुकर में सरसों का तेल डाल के गरम किया है, फिर बारीक कटी हुई लहसुन डाली है, एक चम्मच जीरे डाले हैं और लाल सूखी मिर्ची मैंने ऐसे काट के डाली है, तेज पत्ता डाले हैं, हींग डाली है। इसी के साथ एकदम बारीक कटी हुई प्याज डाल करके भी भून लेंगे। प्याज जब तक ऐसे हल्की सी फ्राई हो रही है, इसमें एक चम्मच अदरक ग्रेटेड डाला है। ग्रेट करके रखती हूँ मैं छोटे वाले, जिससे चाय के लिए घिसते हैं ना उसी से। अब यहाँ पर टमाटर, हरी मिर्ची, इनका मैं पेस्ट बनाऊँगी। ये जो हमारा अगारो का मल्टी फंक्शनल है ना, Chopper, slicer, ये बहुत अच्छा है। और सब्ज़ी में एकदम ग्रेवी अच्छी चाहिए ना तो टमाटर पीस के डालो तो ग्रेवी अच्छी आती है, थिक आती है, वरना टमाटर ऐसे खड़े खड़े से रह जाते हैं। इसमें मैंने जार में लिया है टमाटर दो और हरी मिर्ची साथ में डाल दी है ताकि वो मिक्स हो जाएगी, वरना हरी मिर्ची अगर काट के डालो ना सब्ज़ी में तो साइड्स में ही रह जाती हैं। और धनिया पत्ता भी चाहिए सब्ज़ी के लिए तो वो भी मैं इसे धो के काट के रख लिया है एक साइड में। और यहाँ पर टमाटर देखो प्यूरी तैयार हो गई है। इसमें बहुत सारे काम हो जाते हैं, मल्टी फंक्शनल है ये। अभी मैंने यहाँ पर प्याज में डाली है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और गरम मसाला। सारे मसाले हाफ़ टी स्पून डाले हैं और धनिया पाउडर एक चम्मच डाले हैं। अभी इसमें टमाटो प्यूरी डाल दी है जिसमें हरी मिर्ची भी साथ में पिसी हुई है। बस मिक्स कर लिया है। अच्छे से मसाले को भून लें कि तेल सेपरेट हो जाए, मतलब अच्छा मसाला भुन जाएगा सूखे मसालों के साथ में। या तो थोड़ा पानी डालो या टमाटो प्यूरी, तो जिससे वो जलते नहीं हैं। अब मैंने डाला है आलू और भीगे हुए चने और साथ में थोड़ा सा ताज़ा हरा धनिया। बस मिक्स करके कुछ मिनट पहले अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद नमक स्वाद के अनुसार डाला है, इसे भी डाल के मिक्स करके भून लेना है। मतलब थोड़ी देर भूने उसके बाद पानी डालेंगे और जितनी आपको ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से आप पानी डालें। मैंने करीब दो गिलास पानी डाल दिया है क्योंकि पकेगी भी सब्ज़ी फिर गाढ़ी होने लगती है। और इसमें अच्छे से तीन चार विसिल लेंगे ताकि चने अच्छे से बॉयल हो जाएं।
अब मैं बना रही हूँ मटर Paneer pulao, जिसके लिए पनीर के मैं पीसेस कट कर रही हूँ। वैसे बड़े बड़े पीसेस भी करते हैं, लेकिन जब वो बासमती राइस हो, मैं रेगुलर राइस हमेशा बोलती हूँ, मुझे खाने में उसी में स्वाद आता है जो हम रोज़ चावल खाते हैं, छोटा और महीन खुशबूदार, तो मैंने वही यूज़ भिगोया है ना, तो इसलिए बहुत बड़े बड़े पीसेस नहीं रखेंगे, पता चला चावल का दाना छोटा <laughs> पनीर बड़े बड़े, तो वो अच्छे नहीं लग देखने में। ऐसे जैसे मटर डालनी है तो मटर से तो बड़ा ही हो पनीर, बस वैसे ही पीसेस कट कर लिए हैं। यहाँ पर चार पाँच सीटी हो चुकी हैं और मैंने कुकर साइड में रखा है एक। और इसके बाद यहाँ पर पैन रखा है जिसमें हमने घी डाल करके गरम करेंगे। पहले मैं पनीर को फ्राई कर लूँगी। वैसे आप चाहें तो कढ़ाई में भी इसको छौंक सकते हैं मटर Paneer pulao, अच्छे से पक जाता है कढ़ाई में बिल्कुल। लेकिन वही है ना कि मैं छोटी ये कुकर में चावल बनाती हूँ, वो पूरा फिक्स आइडिया है मेरा कि एक सीटी में बन जाता है चावल, पानी का भी अंदाज़ बिल्कुल परफेक्ट रहता है, तो इसलिए मैं उसी में बनाऊँगी। मैंने यहाँ पर घी में पहले फ्राई कर लिए हैं ये पनीर के पीसेस। अब पैन को रखा साइड में और कुकर में डाला है घी दो चम्मच। इसमें जीरे डाले हैं, तेज पत्ता डाला है और साथ ही डाली है हरी मटर एक कप। मटर डाल करके पहले जीरे के साथ अच्छे से मिक्स करके भून लिया है। अब इसी में ये जो फ्राई किए हुए हैं पनीर, ये पनीर भी डाल देंगे। अब मटर पनीर मिक्स हो करके उसको पहले एक बार भून लेंगे मटर और पनीर को। इसके बाद जो चावल भीगे हुए रखे हैं, मैंने एक कप चावल भिगोया था, बस वो डाल देंगे। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे और मिक्स कर लेंगे। ये प्लेन मटर पनीर राइस भी बहुत अच्छा लगता है। बस इसमें पानी डाल दिया। तो जैसे कि मेरा पुराना चावल है ना, तो एक कप चावल में मैं दो कप पानी डालती हूँ, मैंने वैसे ही डाला है। और एक विसिल आएगी, बस गैस बंद और स्टीम पूरी निकलने के बाद कुकर खोलेंगे। तो आप चाहें तो ये मटर Paneer pulao आप बासमती राइस में बना सकते हैं, कढ़ाई या कुकर किसी में भी। अभी यहाँ पर सब्जी की स्टीम पूरी निकल गई थी, फिर मैंने खोला है कुकर और कटा हुआ धनिया पत्ता डाल करके मिक्स कर लिया। सब्जी रेडी और इसे मैं इस ग्लास बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है मैंने, क्योंकि इससे मुझे गर्म करने में इजी रहता है। विंटर्स में आराम हो जाता है। माइक्रोवेव में आप जब खाना खाना है किसी को, अब जैसे शुभम थोड़ी देर से खाने वाला है, हसबैंड को अभी खाना है, तो शुभम के टाइम पे गर्म करनी है तो बस सीधे डायरेक्टली माइक्रोवेव कर लें, गर्म हो जाएगा। और पुलाव भी बन चुका था, पूरी स्टीम निकल जाए इसके लिए रुकी हुई थी, खुल गया। और ये मटर Paneer pulao रेडी, इसमें कटा हुआ धनिया पत्ता डाला और मिक्स कर लिया। अब मज़ेदार बात यह है कि इस टाइम पे आप क्या बनाएं, हम रोटी पूरी पराठा जैसी घर में फरमाइश हो, जो कि शुभम जैसा कि मैंने बताया लेटा है, तो <laughs> जैसे ही मैंने पूछा कि खाने में क्या बनाऊं तो हसबैंड बोले पूरी बना लो, क्योंकि चने की सब्ज़ी के साथ उन्हें पूरी पसंद है, पनीर की सब्ज़ी के साथ उन्हें पूरी पसंद है, मतलब कुछ ऐसी सब्जियां जिन्हें जिसके साथ उन्हें पूरी पसंद है। हमारे शुभम को पूरी नहीं पसंद।
उसे रोटी पसंद है। तो मैंने दोनों का ही इंतज़ाम किया है। उनके लिए पूरी बनाई है, शुभम के लिए रोटी सेक करके कैसरोल में रख दी है। लेकिन हँसी की बात यही है कि अब जो थाली है <laughs> वो हसबैंड की पसंद की है कि उनकी पसंद का चने की सब्ज़ी, पूरी, हलवा, पुलाव, ऐसा वाला खाना। कल ही बनाने वाले थी, कल जब उनका बर्थडे था तो उनको यही खाना है मतलब मैं बनाती हूँ, उन्हें पता है यही पसंद है उन्हें। मटर पनीर की सब्ज़ी, पूरी, पापड़ वाली थाली और हलवा तो था ही। लेकिन कल जैसे ही देर से आए ड्यूटी से, फिर हम लोग बाहर चले गए, वहाँ से आए तो नाइट शिफ्ट थी तो वहाँ पे भी चले गए। फिर सुबह आए तो नाश्ता करके निकल गए, फिर लंच टाइम पे भी देर से आए। तो अभी उनकी पसंद की थाली है, इसलिए मैं कह रही थी आज हस्बैंड की पसंद की थाली है, पूरी वाली थाली। और शुभम देर से खाने वाला है, उसके लिए मैंने फुलके सेक करके घी लगा के कैसरोल में रखे और थाली तैयार। तो अभी बैठ के उनका खाना हो रहा है, सब मैंने टेबल पर ही रख दी हैं डोंगे। पुलाव बहुत अच्छा बना है, सब्ज़ी बहुत अच्छी बनी है, बस चना अच्छे से बॉईल हो जाए ना फिर वो सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। बहुत ज़्यादा तेल मसाले डालने की भी ज़रूरत नहीं होती है, सिंपल सी लगती है, लेकिन फिर भी चेंज बहुत अच्छा लगता है। और बस गरम गरम पूरियाँ फ्राई कर ली और फिर मैंने भी पूरी खाई, लेकिन अपने लिए मैंने पूरी फ्राई करके रख ली है, बस शुभम के लिए रोटी सेकी है। मुझे मेरे लिए दोनों ही बराबर है, पूरी पराठा और रोटी सब <laughs> बराबर है। पर वो एक्स्ट्रा सिक गई ना, जब उन्होंने बोला मेरा हो गया, तब तक वो क्या है कढ़ाई की तो आँच रहती है, अब सिक गई तो सिक गई फिर। और शुभम को तो खानी नहीं थी, इसलिए वो मेरे लिए रख ली मैंने प्लेट में। तो ऐसा था आज का खाना, बहुत ही टेस्टी है सब्ज़ी, आप ऐसे बनाया बनाया करिए। बहुत से लोग बनाते हैं वैसे ना, पूजा वगैरह में तो अक्सर ही बनता है हलवा सूजी का, चने की सब्ज़ी और पूरी, लेकिन हाँ उसमें प्याज वगैरह नहीं डलती है। अब चूँकि कोई पूजा और व्रत नहीं है तो हम लोग डाल ही लेते हैं। ये सब्ज़ी ऐसी है कि बिना प्याज लहसुन के भी अच्छी बनती है। बस सब पूरा किचन क्लीनिंग दी एंड होता है मेरी रसोई, चाहे लंच टाइम की हो चाहे डिनर टाइम की। लंच में भी ऐसे ही करती हूँ, खाना बनाया, सब रसोई साफ़ और खाना बना के रख दिया। शुभम देर से स्कूल से आता है, हस्बैंड कभी आए कभी नहीं आए लंच टाइम पे, तो बस वैसे ही खाना टेबल पे रख दिया और यहाँ क्लीनिंग हो चुकी है। आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thanks for watching, bye bye, take care.